प्रणाम करता हूँ बिहार के तमाम लोग उनको और मैंने करोना पर कई बार बोला है आज पिर बोलने की जोल पड़ गई है करोना में यह लॉक्डाउन है लॉक्डाउन का महत्त समझने की पूसिश करने चाहिए मैं यही समझाने के लिए बार बार बोलता हूँ कि करोना बहुत ही भयंकर महामारी है एक आदमी से हजारों आदमी हजारों से लाकों को फैल सकती है अमेरिका में एक लाक इसके मरीज हो गया है और यूके पे तो देखिए वहां के प्रधान मंत्री से लेकर प्रिंचार्स तक को यह मारी हो गई है और स्पेर जैसा देश ढगया इटली ढगया अमेरिका थ्वस्त हो गया चाइना की हालत खराब और दुनिया के बड़े-बड़े वक्ते को मेडिकली एडवांस कंट्री समझते हैं उनकी हालत खराब है लोग को समझ नहीं आ रहा है क्या करें कैसे करें भीड में जाना नहीं है कोई सामुलिक पूजा नहीं अबादत नहीं अनुठान नहीं जग नहीं जुलूस नहीं कुछ नहीं अपने अपने घर में छुप करके रहना है और बहुत आफाल काल इस्थिति में ही प्रसा संक्रमती से बाहर जाना है यही बात मैं समझा रहा हू ऐसे भी संसंकट के समय हमारे गरीब बिहारी मजदूर जो बाहर में काम करते हैं भारी संख्या में अभी तो बॉर्डर पर आ गए हैं हमारे लिए बहुत बड़ी चुनोती है हमें बहुत हमदर्दी है उनसे हम सब बिहार बारसियों को बहुत प्यार है उनसे उनकी पीड़ा काम समझते हैं भूखे प्यासे थके हारे मादे कहां कितनी दूर से आ रहे हैं लेकिन ये उनको समझना चाहिए कि वो जहां से आ जैसे भी आ रहे हैं पता नहीं कितने लोगों से उनकास पस हुआ होगा, कितने लोगों कुनों छुआ होगा, और ऐसी इस्थिति में ये कहना मुश्किल है कि किसके माध्यम से किसको संक्रम हो गया होगा, तो अब आएं हैं, अब बॉडर पाएंगे, उनके लिए तो भला यह ही है, कि अब बॉडर पर अपनी जांच करा लें, अपना नाम, पता, टेलिफून, नंबर देदें, कहां से आएं हैं, ये सारा धिटेल देदें, जांच करानी के बास सीमा पर जो आनाए हैं, कुरंटाइम करने के लिए वहा हैं, बिहार सरकार में उनके रहने के लिए, खा से मिलेंगे रिष्टेदारों से मिलेंगे माबाप से मिलेंगे अब ये उनको पता नहीं है वो समझते हैं मैं स्वस्त हूं ये कुछ नहीं हुआ है लेकिन ये संक्रमन तो 14 दिन के बाद पता चलता है तो अंजाने में न चाहते हुए भी जिसको बहुत प्यार करते हैं उसको लोग दूरी बनाते हुए उनको खाना पहुझा दें 14 दिन तक अपने को बिलकुल आइसो देशन में रखें किसी से संपर्क न करें दो मिटर के दूरी पर रहें घर वाले खाना भी दें तो थोड़ी दूरी बना करके उनको खाना दे दें जधा संभव बात्रूम अलग इस् कुछ लोग बैठकर के तास कहलते हैं उपशलोग बैठकर के खेलते हैं कंचों बना करके बचल अब करके क्रिकेटे लिए व्यद्र तो एक ही तरीका है संक्रवन से बचना है बचाना है और उसका एक ही तरीका है कि I इसलेशन में रहना है तो बिहार के बाहर से आने वाले तमाम भज़दोरों को मैं बहुत ही विनमबरता से हाँ जोल करके कह रहा हूं भाई आप आये हो भीड में आये हो किसको छुए हो किसने आपको छुआ है आपको कुछ नहीं पता बहुत खटबनायक बिमारी अपने घरवालों को बचाओ परिवार वालों को बचाओ, बीबी बच्चों को बचाओ, काओ वालों को बचाओ, सब को बचाओ और एगनम कुरंटाइन रहो 14 दिन तक, किसी को असपर्स नहीं करना, किसी को टुच नहीं करना और इस बात को नहीं समझोगे तो पूरा भी हाथ भस्त हो जाएगा पूरा देश परिशानी में पड़ जाएगा यह मनोता पसंद कठे हिंदु हों, मुसल्मान हो, सिक्कों, जाई, हिसाई हों, मजदूर हो, नजवान हो, अमीर हो, गरीब हो किसी को यह करोना पहचानता नहीं, करोना के लिए कोई जाद का भेद नहीं, कोई मजब का भेद नहीं, कोई पाटी का भेद नहीं, कोई प्रांत का भेद नहीं, कोई भासा का भेद नहीं, कोई भेद नहीं है करोना जिसको भी चाहे अपनी चपेट में ले सकता है बचने का एकिवाए अकेले रहो चुपके रहो किनारे रहो